हाय दोस्तों, welcome back to my channel. एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है इसके अंदर मैं आपको audio को एडिट करना सिखाऊंगा FL studio के अंदर। FL studio में ही मैं आपको बताऊंगा कैसे हम लोग audio को एडिट करते हैं और इसकी ही चैप्टर मैं अभी यहाँ पे चला रहा हूँ। सो इससे पहले हमने तीन वीडियो बनाया, तो अगर आपने उसको नहीं देखा है तो सबसे पहले जाके देखेगा। और आज की चौथी वीडियो है और इसमें मैं आपको audio को एडिट करना बताऊंगा। सो दोस्तों audio को एडिट करना FL studio के अंदर बहुत ईजी है, लेकिन बहुत लोगों को इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती है। सो मैंने सोचा आप लोग के लिए ऑडियो एडिटिंग से रिलेटेड वीडियोस लेके आया जाए जिससे आप लोग को फ़ायदा हो। चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों सबसे पहले तो हमें क्या करना होता है, audio को इंपोर्ट करना होता है, तभी हम उसके ऊपर काम करेंगे। सो सबसे पहले हम यहाँ पे audio को इंपोर्ट कर लेते हैं और audio को आप डायरेक्टली ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे audio को इंपोर्ट कर लिया दोस्तों। और audio को इंपोर्ट करने के बाद हम यहाँ पे एक सैंपल audio का रखेंगे, बाकी दो को डिलीट कर देंगे। हालांकि मुझे एक ही सैंपल की ज़रूरत थी। तो सबसे पहले इसको ट्रैक असाइन करना होगा हमें। दोस्तों audio को एडिट करने से पहले आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको इसका जो ट्रैक नंबर है वो असाइन करना होगा। तो इसके लिए आपको इस पर दो बार माउस से क्लिक करना है, इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे ट्रैक के ऑप्शन पे आके आप जितने नंबर ट्रैक पे इसको रखना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं इसको फिलहाल एक नंबर ट्रैक पे रखना चाहता हूँ और यहाँ से मिक्सर पैनल ओपन करेंगे, F9 भी दबाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा। तो ये दोनों ट्रैक की हमें ज़रूरत नहीं है, तो इस ट्रैक को हम फिलहाल यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। हमारे पास एक ही वोकल सैंपल होगा और इसके ऊपर हम काम करके आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको हम एडिट करते हैं प्रॉपर तरीके से। सो दोस्तों देखिए, audio को एडिट करने से पहले सबसे पहले मैंने आपको बताया audio को असाइन करना होगा मिक्सर पैनल के अंदर, तो एक नंबर पे हमने असाइन कर दिया है। अब आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे छोटा सा आइकन दिख रहा है माउस, जो आपका माउस होता है उस माउस के लेफ्ट बटन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आएगा एडिट सैंपल। ध्यान से देख लीजिए, एडिट सैंपल का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा एडिशन। दोस्तों एडिशन एक ऐसा ऑडियो editor है FL के अंदर जहाँ पे आप मोस्टली audio को एडिट कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से क्लीन अप कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है। सो, यहाँ पे मैं आपको इसी के बारे में आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एडिशन के अंदर बहुत सारे फंक्शन हैं, सो आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। एडिशन के अंदर आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं और इसके ऊपर भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बता ही दिया था। अब एडिशन के अंदर आपको audio को एडिट कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। सबसे पहले तो इस audio को हम सुनते हैं थोड़ा सा।
ठीक है। हम्म। हम्म, ए वतन मेरे वतन,
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं audio है और जैसा कि आपको पता ही होगा, अगर मुझे ये पार्ट को डिलीट करना है, सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ इस पार्ट को अगर आपको हटाना है, मान लीजिए आपको इस audio को नहीं हटाना है, सिर्फ इसको साइलेंट करना है इस audio को, तो कैसे करेंगे? इसके लिए बहुत सिंपल मेथड है। आपको आपका जो माउस है, मैं सेलेक्ट यहाँ पे डायरेक्टली कर लिया, आपको बताया नहीं कैसे सेलेक्ट करते हैं। सो आपको सेलेक्ट करने के लिए क्या करना होता है, माउस का जो लेफ्ट बटन होता है उससे आपको इस तरह से खींचना है। जहाँ पे भी खींचेंगे जितनी दूर तक वहाँ आपका सेलेक्ट हो जाएगा और इस तरह से आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं एरिया को। अब देखिए ये जो रेड एरिया है ये हटेगा नहीं, इसको हटाने के लिए कंट्रोल बटन के साथ में आपको क्या करना है, लेफ्ट माउस बटन को दबाना है, उसके बाद ये हट जाएगा। सो ऐसे करके आप जो है इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने का तरीका बहुत आसान है, आपको माउस के लेफ्ट बटन से इस तरह से खींचना है, आपकी audio यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगी और हटाने के लिए कंट्रोल के साथ में कहीं पे भी क्लिक कीजिए तो वो हट जाएगा। अब दोस्तों अगर इस audio को आपको साइलेंट करना है किसी एरिया को, जैसे यहाँ से हमारा सिंगर जो है इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। जूम करने के लिए कंट्रोल और बीच का जो माउस का बटन होता है उसको घुमाएंगे तो जूम होगा, रोल करेंगे तो। सो दोस्तों अगर अब आपको ये audio को साइलेंट करना है तो कैसे करेंगे, सिंपली इसको यहाँ से खींचेंगे इस तरह से और यहाँ पे कैंची का बना हुआ आइकन है आपको एडिट का, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे लिखा हुआ आएगा क्लियर, तो इस पर जैसे क्लिक करेंगे ये audio साइलेंट हो जाएगा, मतलब ये पार्ट आपका डिलीट नहीं होगा, साइलेंट हो जाएगा। इस तरह करके साइलेंट कर सकते हैं किसी पार्ट को। और उसके बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो इस audio के जैसे छोटे-छोटे पार्ट हैं, जैसे यहाँ पे ये नॉइज़ है, ये नॉइज़ नहीं ये ब्रेथ है, तो सुनते हैं इसको पहले। तो अगर इस ब्रेथ को आपको हटाना है तो सिंपली आप जो है यहाँ से इसको सेलेक्ट करके वही प्रोसेस करेंगे, यहाँ पे आएंगे और क्लियर, यहाँ शिफ्ट प्लस डिलीट बटन भी दबाएंगे तो ये हट जाएगा। इस तरह करके आप छोटे-छोटे एडिटिंग कर सकते हैं। अगर कोई एरिया में आपको audio नहीं चाहिए तो वो आप हटा सकते हैं। अब इससे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है नॉइज़ का। दोस्तों नॉइज़ को कैसे हटाते हैं वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। और इसमें नॉइज़ हमारा यहाँ पे है और इसको एक बार सुन लेते हैं, तो आप देख सकते हैं नॉइज़ है। तो दोस्तों इस audio की जो पूरी audio है इसकी अगर आपको नॉइज़ हटानी है तो सबसे पहले तो जहाँ पे नॉइज़ है उस एरिया को सेलेक्ट कर लीजिए ऐसे करके। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे ये ब्रश का एक ऑप्शन दिख रहा है आपको, ब्रश बना हुआ है, क्लीन अप लिखा हुआ है ऊपर में, आप देख सकते हैं डिस्प्ले के अंदर। इस पे माउस के राइट बटन से क्लिक करना है। एक बार क्लिक करेंगे नॉइज़ प्रोफाइल एक्वायर आएगा। माउस के राइट बटन से क्लिक करना है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ। उसके बाद क्या करना है, कंट्रोल ए दबा के टोटल audio को सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से। उसके बाद फिर माउस का आपको लेफ्ट बटन दबाना है यहाँ पे आके, और फिर इस तरह का ऑप्शन आएगा। इस तरह के ऑप्शन पे आपको क्या करना है दोस्तों, ये नॉइज़ प्रोफाइल बना है आपका कि ये इस तरह की नॉइज़ है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, नॉइज़ हटाने के लिए यहाँ पे अमाउंट दिख रहा है और थ्रेशोल्ड दिख रहा है। थ्रेशोल्ड बाय डिफ़ॉल्ट इसके हिसाब से एडजस्ट होता है और इसको चाहें तो आप बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं। सो हम दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, अमाउंट को छेड़ेंगे। चलिए अमाउंट को इधर अगर आप रखते हैं तो नॉइज़ आपका नहीं हटेगा और इधर रखेंगे तो नॉइज़ बहुत ज़्यादा हटेगा। इस तरह से तो आप यहाँ पे रख सकते हैं या बीच में रख सकते हैं। चलिए एक बार सुन लेते हैं। यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको audio बजेगा यहाँ पे।
ए वतन,
तो यहाँ से आप इसको छेड़ सकते हैं
ए वतन, ए
और उसके बाद यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे दोस्तों तो ये नॉइज़ जो है इसकी हट जाएगी। तो जैसे ही आप एक्सेप्ट करेंगे थोड़ा सा टाइम लेता है यहाँ पे और नॉइज़ प्रोसेसिंग करने में, क्योंकि audio के हिसाब से ये डिपेंड करता है जितनी लंबी audio होगी उसी हिसाब से यहाँ पे audio आपका सेलेक्ट होगा। तो नॉइज़ यहाँ से हट चुकी है दोस्तों। फिर भी अगर आपको कोई एरिया क्लीन अप करना है, जैसे सपोजली अगर मुझे यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि ये पूरा एरिया क्लीन हो जाए, तो हम इस पूरे एरिया को सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे और क्लियर कर देंगे, तो ये audio बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप मैनुअली भी कर सकते हैं और चाहे तो यहाँ से भी कर सकते हैं। सो आपके ऊपर ये ऑप्शन है कि कैसे आप इसको यूज़ करना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर किसी audio की आवाज़ कम आ रही है, उसको आपको बढ़ाना है तो कैसे बढ़ाएंगे, सिंपली आपको इस तरह से audio सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद ये सेटिंग के ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आता है नॉर्मलाइज और एक लॉसली नॉर्मलाइज। सो अगर आप नॉर्मलाइज पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से नॉर्मलाइज होगा।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
और वहीं पे अगर आप दोस्तों सेटिंग्स पे आके लॉसली नॉर्मलाइज करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको कुछ इस तरह से नॉर्मलाइज सुनने को मिलेगा।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
दोनों की क्वालिटी में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा सा अंतर है। सो यहाँ पे आप जो मर्जी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह करके दोस्तों आप यहाँ पे इफेक्ट वगैरह प्रोसेसिंग कर सकते हैं। और जो भी इफेक्ट मैं यहाँ पे जैसे मैं जो भी चीज़ें यहाँ पे बता रहा हूँ, सारे टूल्स यहाँ पे भी अवेलेबल है और यहाँ सेटिंग्स के माध्यम से भी आप जो है जा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे अगर सेटिंग्स के ऊपर आते हैं तो बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखेंगे, वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पे भी ऊपर में दिख जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अंडो है, अगर आपको बैक जाना है, जैसे आपने कोई यहाँ पे इफेक्ट लगा दिया गलती से तो हटाना है तो यहाँ से आप बैक जा सकते हैं। उसी तरीके से बहुत सारे यहाँ पे टूल्स हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे ये जो टूल्स है ये नॉर्मलाइज का टूल्स है, audio को आपको नॉर्मलाइज करना है तो सिंपली सेलेक्ट करके यहाँ से इसका इस्तेमाल कीजिए तो audio नॉर्मलाइज हो जाएगी। और इसको मैं कंट्रोल जी कर देता हूँ। और उसी तरीके से यहाँ पे ट्रिम साइड नॉइज़ है, तो जहाँ पे करेंगे तो उसका थोड़ा सा एरिया साइड जो है वो ट्रिम हो जाएगा। यहाँ पे फेड इन फेड आउट है, तो अगर आपको फेड इन करना है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये audio अगर मुझे यहाँ पे फेड इन करना है तो सिंपली सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आएंगे और क्लिक करेंगे तो ये audio फेड इन बन जाएगा। जैसे मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, तो धीरे से यहाँ पे स्टार्ट होगा और जो नॉर्मल बजता है वैसे बजेगा। तो इसको भी कंट्रोल अल्ट जी कर देंगे और यहाँ पे फेड आउट है, अगर audio को फेड आउट करना है यानी ख़त्म हो रहा है और इसको उसके अंदर फेड आउट लगाना है तो यहाँ से आप लगा सकते हैं कुछ इस तरह से।
तो ये है फेड इन फेड आउट जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ आता है यहाँ पे टाइम स्ट्रेचिंग। दोस्तों टाइम स्ट्रेचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने देखा होगा बहुत सारे audio के ऊपर पिचिंग वगैरह होता है तो यहीं से होता है टाइम स्ट्रेच स्ट्रेचिंग से। यहाँ पे पिच शिफ्टर भी लिखा हुआ है टाइम स्ट्रेच। और तो इसको यूज़ करने का तरीका क्या है दोस्तों, आप यहाँ से टाइम मोल लिखा हुआ है, यहाँ से अगर इधर करेंगे तो देखिए इसका किस तरह से साउंड आता है।
ए वतन वतन में
स्लो हो गया, अगर इधर करेंगे तो फास्ट होगा।
ए वतन वतन मेरे आबा ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। ए वतन वतन मेरे ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
तो इस तरह से स्लो फास्ट यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों आप। अगर रीसेट करना है तो यहाँ से करेंगे, और दोस्तों फाइन ट्यून करना है तो यहाँ से करेंगे दोस्तों। ऊपर में आपको देखिए डिस्प्ले के ऊपर दिख जाएगा।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे।
अगर सेमी टोन आपको चेंज करना है तो यहाँ से दोस्तों आप कर सकते हैं।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
सो चलिए सिंपली हम इसको रीसेट कर लेते हैं और यहाँ से इसको हटा देते हैं। इस तरह करके आप दोस्तों यहाँ पे टाइम स्ट्रेचिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद रिवर्ब का ऑप्शन आता है, बहुत कमाल का ऑप्शन है। तो रिवर्ब यहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हैं। इस पर सिंपली आपको क्लिक करना है, इस तरह का ऑप्शन आएगा। और यहाँ से दोस्तों यहाँ ऑफसेट आप घटा बढ़ा सकते हैं और यहाँ से ड्राई का जो ऑप्शन है इसको आप यहाँ से एडजस्ट करके रिवर्ब लगा सकते हैं। मैं आपको चलिए लगा के दिखाता हूँ।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। ए वतन वतन मेरे आबाद रहे। ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। ए वतन वतन मेरे आबाद। ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। ए वतन वतन मेरे।
तो यहाँ से दोस्तों आप रिवर्ब भी लगा सकते हैं।
ए वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
चलिए इसको भी हम यहाँ से बैक कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ब्लर टूल का ऑप्शन है, तो इसके बारे में मैं आपको कभी बताऊंगा। और मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसके बारे में यहाँ पे मैं डिस्कस कर रहा हूँ, तो ये है इक्वलाइजर पैनल, जहाँ से आप जो इक्यू वगैरह कर सकते हैं। और ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, तो यहाँ से आप जो है इसको एडजस्टमेंट कर सकते हैं और अपने हिसाब से जो इक्यू वगैरह कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसके बारे में आपको पता ही होगा। चलिए इसको रीसेट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में और मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे दोस्तों ये ये जो ऑप्शन है सेव एज का, तो यहाँ से आप डायरेक्टली किसी audio को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मैं डेस्कटॉप में कुछ भी नाम देता हूँ और यहाँ से सेव कर दिया तो ये audio डेस्कटॉप पे एक्सपोर्ट हो जाएगा। उसी तरीके से ये जो है ये ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन है, बहुत ही कमाल का ऑप्शन है। तो जैसे अगर यहाँ पे कुछ भी audio आप एडिट कर रहे हैं, जैसे अगर मुझे ये audio मैं चाहता हूँ कि यहाँ ट्रैक पे आए, तो सिंपली हम इस audio को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ड्रैग टूल का इस्तेमाल करेंगे और जिस ट्रैक पे रखना है वहाँ छोड़ दीजिए, तो वो audio जो है आपकी यहाँ पे आ जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टूल्स है जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एडिशन में फिर से वापस आते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों एक और टूल के बारे में आपको बताता हूँ। ये जो लास्ट वाला टूल है send to playlist as a audio clip to channel. दोस्तों यहाँ पे चाहें तो आप जितना audio इस सबको आप यहाँ पे जो आपका ट्रैक है वहाँ पे भेज सकते हैं। सो सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आपका क्या होगा कि ट्रैक के ऊपर जो है यहाँ पे डायरेक्टली असाइन हो जाएगा audio. सो सिंपली इस पे अगर आप क्लिक करेंगे किसी पर्टिकुलर ट्रैक पे आपको audio चाहिए तो वहाँ पे आप जो है सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे एडिशन के अंदर जाके इसको मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपका वहाँ audio जो है यहाँ पे चला जाएगा। आप देख सकते हैं ट्रैक पे आ गया, जितनी बार करेंगे उतना ट्रैक पे ये आता चला जाएगा। सो इस तरह करके दोस्तों आप जो है डायरेक्टली एडिशन का इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत अच्छा टूल्स है, एडिशन के अंदर बहुत सारे ऑप्शन है। सो आप इस तरह करके एडिशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की जो एडिटिंग से रिलेटेड वीडियोस थी, आई होप कि आप लोग समझ पाएंगे कैसे हम लोग जो है यूज़ करते हैं और कैसे हम लोग जो है इसको इस्तेमाल करते हैं। सो बहुत ईजी टूल्स है, इसके बारे में कभी मैं एक पूरी डिटेल वीडियोस भी बनाऊंगा। सो आज की वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों आप हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा और इससे रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट में जरूर पूछिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट जो वीडियोज़ आएगी उसके अंदर और भी अच्छी अच्छी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताऊँगा।